दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप वीडियो ऐड के through high converting lead generate कर सकते हैं। स्पेशल सब टाइप इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Drive conversion. तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप video ads के थ्रू lead generate करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूँ, जिस भी स्टूडेंट ने हमारे digital shivam चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि हम आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, google ads से रिलेटेड सारी वीडियोस इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं video ads के थ्रू कैसे आपको lead generate करनी है, कैसे ड्राइव सब टाइप का यूज़ करके, Drive conversion सब टाइप का यूज़ करके आपको वीडियो एड क्रिएट करनी है। तो सबसे पहले मैं एक फ्रेश अकाउंट पे आ जाता हूँ। ये मैं अपने मैनेजर अकाउंट पे हूँ, जहाँ पर मैं अपने क्लाइंट्स के अकाउंट हैंडल करता हूँ। सो बिल्कुल एक फ्रेश अकाउंट ओपन कर लेता हूँ। सो गाइस, मैंने google ads का एक बिल्कुल फ्रेश अकाउंट ओपन कर लिया, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब सबसे पहले चलते हैं न्यू कैंपेन पर क्रिएट क्लिक करते हैं। आप न्यू कैंपेन पर भी जा सकते हो और यहाँ पर एक ऑप्शन और दिखेगा क्रिएट, आप यहाँ पर भी जा सकते हो। ठीक है, हम क्रिएट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक कैंपेन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप कैंपेन पर क्लिक करोगे आपके सामने कैंपेन के ऑब्जेक्टिव आएंगे। मल्टीपल ऑब्जेक्टिव आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि sales, lead, website traffic, app promotions. So ये वीडियो स्पेशली lead generation के लिए है, video ads के थ्रू। सो हम यहाँ पर Leads लेकर आगे बढ़ते हैं। तो ऑब्जेक्टिव हमने ले लिया इसका Leads. लीड ऑब्जेक्टिव लेने के बाद यहाँ पे आपको कन्वर्जन्स गोल्स सेटअप करना होता है, जो मैं पहले ही बता चुका हूँ। कन्वर्जन्स गोल्स की वीडियोस मेरे चैनल पर है, आप यूट्यूब पर सर्च कर लेना conversion goals by digital Shivam, तो आपको बहुत सारी वीडियोस हमारी मिल जाएंगी। उनको देखकर आप कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप कर लेंगे। बेनिफिट ये होगा कन्वर्जन गोल और कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप करने का कि आप प्रॉपर तरीके से आपको कन्वर्जन पता चलता रहेगा कि इस ऐड के थ्रू इतनी Leads आपको मिली हैं, इस कीवर्ड से मिली है, इस लाइक प्लेसमेंट से मिली है, सब कुछ आपको कन्वर्जन गोल्स के थ्रू पता चलता रहेगा। आगे चलते हैं, कन्वर्जन्स गोल्स के बाद अब आता है कैंपेन का टाइप। देखिए यहाँ पर हम lead generate करने वाले हैं वीडियो ऐड के थ्रू, तो कैंपेन का टाइप हो गया वीडियो। यहाँ पर वीडियो ले लेते हैं, इसको आप रीड कर सकते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा नोटिफिकेशन आएगा, ये Drive conversion का है। Get more conversion with video ad design to encourage valuable interaction with your business. ठीक है, सो आगे चल के कंटिन्यू करते हैं। अब जैसे ही आप इसको कंटिन्यू करोगे सबसे पहले जनरल सेटिंग आएगी। देखिए ये जो पर, लाइक पर्टिकुलर ऐड है इसका सब टाइप है Drive conversion और ये हम वीडियो कैंपेन बना रहे हैं, गोल है हमारा Leads. ठीक है, यहाँ पे जनरल सेटिंग में सबसे पहले ये डिफाइन कर दिया है। अब कैंपेन का एक नेम दे देंगे, सो हमने यहाँ पे दे दिया वीडियो कन्वर्जन और आज का हम 28 इस टाइप से मैंने एक कैंपेन का नेम दे दिया। अब यहाँ पर आप लोकेशन ले सकते हो, आप लाइक पूरी कंट्री को टारगेट करना चाहते हो तो इंडिया ले लिया, ऑल कंट्रीज ले सकते हो। पर्टिकुलर अपने लाइक सिटी को टारगेट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे सिटी का नेम भी ले सकते हो। आगे चलते हैं, लैंग्वेजेस की बात करते हैं तो जो भी लैंग्वेज को टारगेट करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो।
अब इसके बाद सबसे पहले आता है बिड स्ट्रेटजी। देखिए दो टाइप का बिड स्ट्रेटजीज होता है यहाँ पर, मैक्सिमाइज कन्वर्जन और टारगेट CPA. अब देखिए मैक्सिमाइज कन्वर्जन आप लेके चल सकते हो क्योंकि हमारा मेन पर्पस है ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्जन। आप यहाँ पर एक और बिडिंग स्ट्रेटजी लेके चल सकते हो, टारगेट कॉस्ट पर एक्शन। आप कॉस्ट पर एक्शन के अकॉर्डिंग भी चल सकते हो। मैं यहाँ पर चलूँगा मैक्सिमाइज कन्वर्जन के अकॉर्डिंग, क्योंकि हम लीड जनरेशन एड इसलिए चला रहे हैं क्योंकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्जन मिल सकें। सो हमने बिड स्ट्रेटजीज में रख लिया मैक्सिमाइज कन्वर्जन। आगे चलते हैं, एक बजट सेट करते हैं। सो हमने यहाँ पे बजट सेट कर दिया थाउजेंड रुपये पर डे का हमने यहाँ पर बजट सेट कर दिया। थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब जैसे ही आप बजट को सेट कर लोगे आपके सामने आएगा नेटवर्क्स। तो यहाँ पर नेटवर्क्स की बात करें तो ड्राइव कन्वर्जन एड गूगल पर भी चलता है एंड यूट्यूब पर भी चलता है, जैसा कि आप देख सकते हो गूगल एंड यूट्यूब। यूट्यूब पर भी तो चलेगा ही चलेगा, गूगल पर गूगल के पार्टनर प्लेटफॉर्म्स पर चलता है, जैसे कि वेबसाइट्स पर आता है लोगों की, है ना, तो गूगल के पार्टनर प्लेटफॉर्म्स पर चलता है और यूट्यूब पर चलता है ड्राइव कन्वर्जन एड। थोड़ा सा आगे चलेंगे। अब नेटवर्क्स को लेने के बाद यहाँ पर एसेट्स का ऑप्शन आता है, जहाँ पर आप लाइक एसेट्स ऐड करके ट्वेंटी फोर परसेंट तक कन्वर्जन बढ़ा सकते हैं। गूगल भी कहता है get up to 24% more conversion using assets. अब एसेट्स क्या होता है, एसेट्स में आता है साइट लिंक। देखिए यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि आपकी वेबसाइट में मल्टीपल पेजेस हैं, आपका जैसे एक पेज है अबाउट अस वाला, एक पेज है कॉन्टेक्ट अस वाला। सो आप यहाँ पर टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं अबाउट अस, या फिर ऑफर्स वगैरह डाल सकते हैं, डिस्क्रिप्शन वन, डिस्क्रिप्शन टू और अबाउट अस की URL. Contact us, so contact us का text, description one, description two, contact us की यूआरएल। ऐसे ही आप जो फाइनल यूआरएल अभी ऐड में लेने वाले हो उसके सिमिलर फोर पेज आप साइट लिंक में ऐड कर सकते हो। तो कस्टमर अगर फाइनल यूआरएल पे नहीं जाना चाहेगा तो साइट लिंक पर भी विजिट करता है। इसीलिए गूगल भी कह रहा है get up to 24% more conversion using assets. और मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूं, अगर आप एसेट्स का यूज़ करते हैं, ये जो एसेट्स की बात हो रही है, तो इसमें आप ऑफर्स वगैरह भी मेंशन कर सकते हैं साइट लिंक टेस्ट में, देन ये कस्टमर को ऑफर्स वगैरह भी प्रॉपर दिखते हैं। थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब हम आ जाते हैं एडिशनल सेटिंग। देखिए एडिशनल सेटिंग में सबसे पहले डिवाइसेस हैं। डिवाइसेस में कंप्यूटर, मोबाइल, टीवी कहाँ कहाँ आपको ऐड दिखाना है वो सिलेक्ट कर सकते हो। सो हमें टीवी स्क्रीन पर अपनी ऐड नहीं दिखाना है, सो हम यहाँ पर टीवी स्क्रीन को अनचेक कर देते हैं। हमें अपनी ऐड टैबलेट पर नहीं दिखाना है, हमने अपनी ऐड को टैबलेट पर अनचेक कर दिया। सो जहाँ पर भी आपको अपनी ऐड दिखाना है उसको चेक रखें, जहाँ पर आपको अपनी ऐड नहीं दिखाना है उसको आप अनचेक कर दें। सो डिवाइसेस में मैंने ये कर दिया है, मोबाइल एंड कंप्यूटर्स में अपनी ऐड दिखाना है। ऑपरेटिंग सिस्टम को भी चेक अनचेक करने का ऑप्शन है, डिवाइसेस को भी है, नेटवर्क्स को भी है। सो अभी सिंपली मोबाइल और कंप्यूटर्स मैंने ले लिया है। आगे अब हम फ्रिक्वेंसी कैपिंग के ऑप्शन पे चलते हैं। फ्रिक्वेंसी कैपिंग का मतलब होता है आपको जो आपकी एड है पर्टिकुलर डिवाइस पे कितनी बार व्यू कराना है या फिर कितनी बार इंप्रेशन कराना है। देखिए इस पर क्लिक करते हैं। ये इंप्रेशन का है, कैफ इंप्रेशन फ्रिक्वेंसी, ये व्यू, व्यू का है नीचे वाला। तो ये से यहाँ पे हम डालते हैं नंबर ऑफ 5 टाइम्स। सो ये पूछ रहा है आपको आपकी ऐड को लाइक पर्टिकुलर डिवाइस पर कितनी बार इंप्रेशन चाहिए। सो मैंने यहाँ पे 5 कर दिया। सो अभी के लिए हम बाय डिफॉल्ट जैसा गूगल चाहता है वैसा हम सेट करते हैं, अदरवाइज आप यहाँ पर लाइक चेक अनचेक करके अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फ्रिक्वेंसी सेट कर सकते हैं व्यूज़ की और इंप्रेशंस की। ठीक है, एड शेड्यूल पे आते हैं। सो एड शेड्यूल कर सकते हैं, थर्ड पार्टी मेजरमेंट अवेलेबल नहीं है, और वीडियो एनहेंसमेंट को हम ऑन रखते हैं। सो हमारी जो वीडियो ऐड होती है वो मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पर मल्टीपल प्लेटफॉर्म के हिसाब से, साइज के हिसाब से इन्हेंस हो जाती है। तो ठीक है, ये ऑन रखते हैं हम, इसको हम लाइक अवेलेबल नहीं है, और यहाँ पे आप अपना टाइम शेड्यूल सेट कर सकते हैं। अब ये सब करने के बाद अब हमें एड ग्रुप पे फोकस करना है। इस एड ग्रुप में ही हम अपनी ऑडियंस बनाने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए एक बात करते हैं, एड ग्रुप का एक नेम दे देना आप। सबसे पहले ऑडियंस क्रिएट करते हैं। सो एड एन ऑडियंस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप ऐड एन ऑडियंस पर क्लिक करेंगे, प्लस न्यू ऑडियंस करके एक ऑप्शन आएगा, इस पर हम क्लिक करते हैं। अब एक ऑडियंस का नेम देते हैं। ठीक है, अब सबसे पहले एक ऑडियंस का नेम दे दिया हमने। अब सबसे पहले यहाँ पे कस्टम सेगमेंट आएगा, सबसे इंपॉर्टेंट है कस्टम सेगमेंट Drive conversion के केस में। इस पर क्लिक करते हैं, न्यू सेगमेंट पर हम क्लिक करते हैं। अब सबसे पहले सेगमेंट का नेम दे देते हैं। सो एक सेगमेंट का नेम दे दिया मैंने ऐसे ही रैंडम। अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, people with any of these interest और purchase intention, like हमें उन लोगों को टारगेट करना है जो कीवर्ड हम यहाँ पर सर्च करेंगे उनकी उनकी परचेस इंटेंशन हो, या फिर people who search of any of these term on Google. जैसे मान के चलो मैंने यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग कोर्स कर दिया, ठीक है। अब ये कीवर्ड मैंने दिया तो जिन जो लोग गूगल पर ये कीवर्ड सर्च करते हैं हम उनको यूट्यूब पर ऐड दिखाने वाले हैं, उनको हम Drive conversion ऐड दिखाने वाले हैं, तो इससे कन्वर्जन बढ़ते हैं। तो ठीक है, यहाँ पे मैंने ये कीवर्ड ले लिया। अब इसके रिलेटेड नीचे आ जाएंगे, जैसे ये देख सकते हो institute near me, course duration, certification course, ऐसे रिलेटेड कीवर्ड्स नीचे आ गए और इसके सिमिलर में हमारे पास प्रॉपर डेटा आ गया, लाइक वीकली इंप्रेशंस आ गए, एज आ गया, पेरेंटल स्टेटस आ गया, इस टाइप से हमारे पास ये डेटा आ गया। ठीक है, सो हमें यहाँ पे लेना है people who search for any of these term on Google, ये वाला हमें ऑप्शन लेना है। ठीक है, अगर आपके पास कॉम्पिटिटर की वेबसाइट आप चाहते हो कॉम्पिटिटर से लाइक सिमिलर ऑडियंस आपकी ऐड को देखे, सो आप यहाँ पर कॉम्पिटिटर का लिंक भी दे सकते हो, यहाँ पर आप कॉम्पिटिटर का ऐप भी देख सकते हो अगर उससे सिमिलर ऑडियंस आपको चाहिए। अभी के लिए मैं सिर्फ ये ले रहा हूँ जो गूगल पर सर्च करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट मुझे यही लगता है। सेव करते हैं। कस्टम ऑडियंस के बाद आता है योर डेटा। योर डेटा में आप लाइक रीमार्केटिंग कर रहे हैं, सो आप यहाँ पर रीमार्केटिंग डेटा आप अपना सिलेक्ट कर सकते हैं। आपके पास रीमार्केटिंग डेटा है, आप योर डेटा में अपना रीमार्केटिंग डेटा सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अपने यूट्यूब की ऑडियंस को, अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल में जिस पे अच्छे खासे सब्सक्राइबर हैं, व्यूज़ हैं, यूट्यूब की चैनल को वापस ऐड दिखाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से योर डेटा से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब योर डेटा को सिलेक्ट करने के बाद सबसे पहले आता है इंटरेस्ट एंड Interest and detail demographics, यहाँ पर जिस टाइप के भी आपके प्रोडक्ट है उससे रिलेटेड कैटेगरी आप चूज़ कर लेंगे। सो मेरा डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड प्रोडक्ट है, मैंने डिजिटल मार्केटिंग की लाइक एक कैटेगरी सेलेक्ट कर ली जिसमें इन मार्केट ऑडियंस मैंने ले ली है और मल्टीपल आप यहाँ से मल्टी पचास रिजल्ट हैं और भी ले सकते हैं। अभी के लिए मैंने एक ही टाइप की ऑडियंस यहाँ पर ले ली है। एक्सक्लूड मतलब आप किसी पर्टिकुलर टाइप की ऑडियंस को एक्सक्लूड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। Demographics मतलब आप जैसे अननोन्स को नहीं दिखाना चाहते, मेल में मेल को दिखाना चाहते हैं, फीमेल को या एज वाइज, तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अब हम इसको करते हैं सेव। सो ये हमने ऑडियंस को सेट कर ली है। ऑडियंस को सेट करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आता है ऑप्टिमाइज्ड Targeting, जहाँ पर गूगल आप लाइक यूट्यूब गूगल आपसे कहता है कि अगर आप ऑप्टिमाइज्ड Targeting को ऑन रखते हैं तो ट्वेंटी परसेंट मोर कन्वर्जन के चांसेस बढ़ सकते हैं आपके, ठीक है। सो हम इसको ऑन रख देते हैं। एडवांस सेटिंग अवेलेबल नहीं है, सो हम इसको ऑफ ही रखते हैं। और सबसे पहले अब हम यहाँ पे अपना वीडियो का लिंक ले लेंगे, जिस भी वीडियो को आपको प्रमोट करना है। सो मैं अपने चैनल से एक वीडियो ले लेता हूँ एग्जांपल के लिए। सो मैंने एक वीडियो का लिंक ले लिया, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप कस्टमर इस वीडियो को देखकर कहाँ रीडायरेक्ट करें, आपकी वेबसाइट का लिंक, आपका लैंडिंग पेज का लिंक, जो भी आप वो यहाँ पुट करेंगे, क्योंकि कस्टमर इस वीडियो को देखेगा एंड then इस कॉल टू एक्शन पर क्लिक करेगा। सो मैंने, मैं इस वीडियो को दिखा के अपनी इस वेबसाइट पर कस्टमर को ले जाना चाहता हूँ। सो मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया। डिस्प्ले पाथ दे सकते हो, जैसे कि learn today, learn digital marketing, एक डिस्प्ले पाथ दे दिया मैंने। कॉल टू एक्शन में कुछ आप बाय नाउ या शॉप नाउ या लर्न मोर ऐसे कुछ बटन्स डाल सकते हो, जिस टाइप का भी प्रोडक्ट है उस टाइप के बटन आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मैंने लर्न मोर दे दिया है। फटाफट headline, long headline, description put कर देते हैं, कस्टमर को शो होती है इसीलिए प्रॉपर आप पुट कर देना, ठीक है। अभी मैं डेमो के लिए पुट कर देता हूँ। अभी मैंने डेमो के लिए एक हेडलाइन, एक लॉन्ग हेडलाइन और डिस्क्रिप्शन पुट कर दिया है, ठीक है। सो ये हमारा ऐड का प्रीव्यू है, आप मल्टीपल प्रीव्यू देख सकते हैं। यहाँ पे आप जाएंगे तो देख सकते हो इस टाइप का भी प्रीव्यू आपको शो होगा, फिर शॉर्ट्स में भी आपकी एड शो होगी, फिर यहाँ पे भी आपकी एड शो होगी, गूगल के पार्टनर प्लेटफॉर्म्स पे भी आपकी एड दिखेगी। सो मल्टीपल प्रीव्यू आप देख सकते हैं। अब हम यहाँ से क्रिएट कर देंगे, ये हमारा एड क्रिएट हो चुका। अब देखिए मैं इस वीडियो के लास्ट में आपसे एक बात कहूँगा, जब भी आप ड्राइव कन्वर्जन एड रेडी करते हैं तो आपका जो लैंडिंग पेज है उसमें प्रॉपर तरीके से फॉर्म अटैच होना चाहिए, क्योंकि जो कस्टमर है वो वीडियो देखकर आपके लैंडिंग पेज पे जाने वाला है। लैंडिंग पेज पे प्रॉपर फॉर्म होना चाहिए और फॉर्म में प्रॉपर तरीके से आपको कन्वर्जन ट्रैकिंग अटैच करना है। इससे क्या कस्टमर जब भी डेटा फिल करे आपके पास गूगल में डेटा पता चलता रहे कि एड्स के थ्रू इतना कस्टमर आपका आया है। सो आज की वीडियो इतनी रखते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस तरीके से ड्राइव कन्वर्जन एड रेडी करके आप ज़्यादा से ज़्यादा लीड जनरेट कर सकते हैं। लीड जनरेट के लिए लैंडिंग पेज पर प्रॉपर तरीके से फॉर्म जरूर ऐड कर लेना। Thank you guys, thank you watching this video.